नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प और एक सजेस्टिव डिस्कशन करने वाले हैं। हम लोग एक सुझाव देने वाले हैं कि कैसे one South Asia it makes sense for India. अब ये चर्चा होगी किस पर्सपेक्टिव से, हम लोग इसको डिस्कस करने वाले हैं from the perspective of climate change. ये बहुत ज़रूरी चर्चा रही है अगर आप एक एस्पिरेंट हैं, अगर आप UPSC Civil Services की तैयारी कर रहे हैं, फिर स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, then it's a very important discussion for you from the perspective of international relations, क्योंकि जब भी आईआर के सवाल होते हैं तो india और नेबरहुड के ऊपर काफ़ी फोकस होता है। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि क्या india लीडरशिप रोल प्ले कर सकता है with respect to climate change in the South Asian region. और अगर आप political science and international relations के छात्र हैं, आपका ऑप्शन अगर पीएसआईआर है, it makes lot of sense for you, क्योंकि this article was written by Suhasini Haidar, you can quote her, she writes a lot on international relations for the Hindu, you can quote her in your answers. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप मेरे साथ बने रहिए study iq पर। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। आप मुझे इस आईडी पे फॉलो कर सकते हैं और अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं then I would urge you to visit study I Q dot com और download the app from Google Play Store to know more about our programs. ये सारे प्रोग्राम्स हम लोग रन कर रहे हैं और ध्यान रखिएगा कि साल की सबसे बड़ी सेल चल रही है, बस कोड यूज़ कीजिएगा Diwali 30 till 8 November 2021, the discounts are valid. चलिए चर्चा शुरू करते हैं खबर के बारे में बात करके। हम जानते हैं कि हाल ही में C O P 26, conference of parties 26 हुई U N F triple C की, जहां पे Indian prime minister Narendra Modi ही सरप्राइज द एंटायर वर्ल्ड. पूरे विश्व के सामने india ने climate समिट में एक प्लेज लिया कि 2070 तक हम लोग नेट जीरो बनेंगे। नेट जीरो मतलब जो भी हमारी कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन रहेगी उतना ही अब्जॉर्प्शन होगा, नेट जीरो एमिशन करेगा india बाय 2070। india के ऊपर ऑलरेडी बहुत दबाव था क्योंकि दूसरे देश जैसे कि चाइना ने अनाउंस किया था उनकी net zero target 2060, US, European Union, दूसरे कंट्रीज ने भी अनाउंस किया हुआ है उनके खुद के नेट जीरो। तो india ने यहाँ पे सरप्राइज दिया कि 2070 तक हम लोग नेट जीरो अचीव कर लेंगे। इसके साथ ही साथ india ने कुछ और भी चीज़ें बताई, जैसे कि उसका समिट में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने पंचामृत के बारे में बताया। पंचामृत में उन्होंने 5 पॉइंटर्स बताए जहाँ पे india क्या करेगा climate change से लड़ने के लिए। हमारा जो टारगेट था 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी बनाएंगे 2030 तक, इसको बढ़ा दिया गया। यहाँ पे 500 गीगावाट एनर्जी की बात की गई। इसके अलावा india ने कहा हम हमारे जो ग्रीन कार्बन सिंक है उसको भी बढ़ाएंगे, फॉरेस्ट बढ़ाएंगे, बहुत सारे प्रोमिसेस यहाँ पे किए। इसी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की साइडलाइंस पे हम लोगों ने लॉन्च भी किया ग्रीन ग्रिड्स इनिशिएटिव, इसके ऊपर हम लोग चर्चा कर चुके हैं विद यूनाइटेड किंगडम। साथ ही साथ india ने ऑस्ट्रेलिया यूके के साथ मिलकर आयरिस भी अनाउंस किया, right, infrastructure for resilient island states भी अनाउंस किया। यानी कि india ने कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज पे एक लीडरशिप जरूर दर्शाई। मैं कहूंगा पूरे विश्व को एक पाथ दी। हम लोगों ने climate change से लड़ने के लिए बहुत सारी मुहिम छेड़ रखी है। पंचामृत गिफ्ट दिया india ने, जीरो नेट हम लोगों ने प्लेज किया, साथ ही साथ बहुत सारे इनिशिएटिव्स भी आए। लेकिन इन सारे इनिशिएटिव्स में, इस सारी डेवलपमेंट में हम लोग एक चीज़ ऑब्जर्व कर सकते हैं। क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं कि एक साउथ एशियन इनिशिएटिव मिसिंग था कहीं ना कहीं, क्योंकि हम लोगों ने बहुत सारे प्रोमिसेस किए पहले भी। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की हम लोग बात करते हुए आ रहे हैं, डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते आते हैं, हम लोग उस कोएलिशन के वाइस चेयर भी है अभी, right, coalition for disaster resilient infrastructure. बहुत सारी चीज़ों के India is playing a big role at climate change, ये हम जानते हैं। लेकिन एक इनिशिएटिव अगर south Asia लेड होता, जहां पे india उसकी नेतृत्व करता, then that would have made a lot of sense, isn't it? अब सवाल ये उठता है कि सर साउथ एशियन इनिशिएटिव तो बना नहीं, india यहाँ पे चैंपियन करता है फाइट अगेंस्ट climate change, लेकिन south Asia को साथ में लेके क्यों नहीं चल रहा है? क्यों साउथ एशियन डिस्कोर्स पीछे पड़ चुका है? क्यों साउथ एशियन रीजन में इंटीग्रेशन नहीं है? देखिए, अगर हम लोग ऑब्जर्व करें साउथ एशियन डिस्कोर्स मिसिंग क्यों है despite having a lot of commonality? It is the least integrated region. Why? Because of some historical factors, जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बट इन जनरल अगर हम लोग यहाँ के ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें, आपको बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस मिल जाएंगी, जैसे कि सार्क मिल जाएगा, 1985 में ही सार्क बना है, South Asian Association for Regional Cooperation. अगर इसकी सक्सेस के बारे में बताऊं, छोटी मोटी सक्सेस आपको जरूर मिलेगी, बट अगर एक मैक्रो स्तर पे मैं इन ऑर्गेनाइजेशंस को देखूं, they are failure. Why? Because still this is the least integrated region. SAARC की फेलियर की वजह से हम लोग बात करने लगे सार्क माइनस pakistan का approach, that is BIMSTEC. BIMSTEC के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ट्रैक्शन आया पिछले कई सालों से, लेकिन फिर भी एज अ रिजल्ट हम लोग ज़्यादा कुछ दिखा नहीं सकते। इसके अलावा हम लोगों ने बीबिन शुरू की। बीबिन मोटर व्हीकल अग्रीमेंट है भूटान, bangladesh, india और nepal का, लेकिन यहाँ पे भी Bhutan is missing, so it is left out with BIN. पिछले दो सालों से Bhutan is still not finalising this motor vehicle agreement. उनका कहना है कि उस मोटर व्हीकल अग्रीमेंट से उनके यहाँ पर ट्रैफिक बढ़ सकता है और वहाँ पे प्रॉब्लम्स हो सकती है पोल्यूशन की। सार्क की फेलियर की वजह से हम लोगों ने एक और सब रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया, SASEC, sub regional cooperation for South Asian region. इसकी भी अगर मैं सक्सेस बताऊं तो ज़्यादा कुछ आपको नहीं मिलेगी। और भी ऑर्गेनाइजेशन आपको मिलेंगे, जैसे कि मीकोंग गंगा कोऑपरेशन जोन है, आपको इस रीजन में मिलेगा मीकोंग गंगा कोऑपरेशन, जहां पे india फिर से एक पार्टनर है, but again nothing much to show for this. अगर आप आर्ग्यू करेंगे कि सर सार्क ने एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन किया, आप कोई भी इंटरनेशनल रिपोर्ट पढ़िए, आपको पता चलेगा कि South Asian region is the least integrated region. अब ये क्यों हुआ?
देखिए, मैं कहूँगा मैक्रो स्तर पे इसके तीन प्रॉब्लम्स है। अगर आप इस मैप को देखोगे आपको तीनों प्रॉब्लम समझ में आएगी। अब पहली प्रॉब्लम है ये छोटे मोटे देश, जिसमें pakistan का बहुत बड़ा रोल रहा है। pakistan ही नहीं, मैं कहूँगा जो भी छोटे मोटे देश हैं, नेबर्स हैं हमारे, उनका। दूसरी प्रॉब्लम मैं कहूँगा india की खुद की है, और तीसरी प्रॉब्लम है यहाँ पे हमारा नेबर जो है चाइना। अब पहली प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि ये छोटे देश है इन कंपैरिजन टू india. अगर आप मैप देखोगे, india बहुत बड़ा देश है in terms of economy, in terms of population, in terms of all the parameters. इन छोटे मोटे देशों को एक इनसिक्योरिटी रहती है कि india इन्हें आर्म ट्विस्ट कर सकता है because of sheer size of India, और वहां पे उन्हें डर लगा हुआ रहता है कि India might show a big brother attitude. अब इसके चलते ज़्यादा इंटीग्रेशन नहीं हुई, लेकिन सार्क 1985 में ज़रूर प्रमोट किया गया बाय sri lanka एंड bangladesh. अब यहाँ पे india की भी एक प्रॉब्लम थी, क्योंकि india ने कहीं ना कहीं एक रिलक्टेंस दिखाई है साउथ एशियन रीजन में लीडरशिप दिखाने में। शुरुआती दौर में india काफ़ी एप्रीहेंसिव था। india को ये लगता था कि जो छोटे देश हैं ये india के खिलाफ गैंगअप करेंगे, लेकिन मैं कहूँगा 1991 के बाद india ने काफ़ी एंथुजियाज्म दिखाई, क्योंकि हम लोगों ने अपनी इकोनॉमी ओपन की। उसके बाद हम लोग कह सकते हैं लुक ईस्ट पॉलिसी आई, गुजराल डॉक्ट्रिन आई, जिसके तहत हम लोग नेबर्स की बहुत मदद करेंगे ये कहा, लेकिन फिर भी ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुई। india की तरफ से तो एंथुजियाज्म दिखी, बट अभी छोटे मोटे देश ये विकल्प ढूंढ रहे थे और उन्हें विकल्प मिला चाइना। अब क्योंकि ये लोग चाइना के साथ मैं कहूँगा बहुत हद तक एलाई हो चुके हैं, चाइना की काफ़ी इन्वेस्टमेंट जा चुकी है। अगर bangladesh की बात करें, sri lanka की बात करें, pakistan की बात करें, सब जगह पे, nepal की बात करें, चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट बहुत हद तक पहुंच चुकी है। तो india की इस रिलक्टेंट स्टैंड की वजह से मैं कहूँगा एक लीडरशिप वैक्यूम क्रिएट हुई और चाइना ने यहाँ पे बाजी मारी। लेकिन india ने फिर से कोशिश ज़रूर की। मैं कहूँगा 2014 में जब नरेंद्र मोदी सरकार आई थी, वहाँ पे आपको याद होगा जो स्वेरिंग इन सेरेमनी थी, शपथ ग्रहण समारोह था, उसमें सार्क के लीडर्स को बुलाया था। सबको लग रहा था कि सार्क रिजुविनेट हो जाएगा, साउथ एशियन रीजन कुछ डेवलपमेंट ज़रूर होगी, लेकिन फिर से india pakistan रिलेशंस की वजह से, pakistan की तरफ से मैं कहूँगा, अ, उरी, पठानकोट जो भी टेररिस्ट अटैक हुए, उसके चलते फिर से रिलेशंस तनावपूर्ण बने और South Asian region has still remain least integrated. और मैं कहूँगा चाइना ने अपना काफ़ी दबदबा बढ़ा रखा है इस पर्टिकुलर रीजन में। अब despite being the least integrated region, एक अपॉर्चुनिटी ज़रूर बनती है अभी india को, क्योंकि india ने जिस तरह से climate change से जो फाइट चल रही है उसमें लीडरशिप दिखाई है, वहां पे India can again become a leader of South Asia. क्यों? Why South Asia makes sense? Can this climate change discourse, जहां पे india ने लीडरशिप दिखाई है, can it unite South Asia? कुछ फैक्टर्स हैं जो कहते हैं yes, they technically logically they should unite.
क्यों? क्योंकि इंडियन सबकॉन्टिनेंट की आप ज्योग्राफी देखिए, ट्रेडिशन देखिए, कल्चर देखिए, हिस्ट्री देखिए, वो काफ़ी कॉमन है। अगर आप बात कीजिएगा इंडियन सबकॉन्टिनेंट की ज्योग्राफी की, all these countries are Himalayan countries, right. Himalaya हमें जो कोल्ड वेव्स आती हैं फ्रॉम साइबेरिया उससे बचाता है। और ये पूरा जो रीजन है, this region is monsoon region. यहाँ पे एक कॉमन climate आपको मिलेगा, मानसून रीजन है ये। अब इसकी वजह से हमारी प्रॉब्लम्स भी कॉमन होंगी, क्योंकि climate change बढ़ रहा है, global warming हो रही है, जिसका इम्पैक्ट बहुत हद south Asia में हो ही रहा है। अगर आप साइक्लोन्स की बात करें, साइक्लोन india को भी इम्पैक्ट करता है, साइक्लोन pakistan को इम्पैक्ट करता है, साइक्लोन्स bangladesh को तो बहुत हद तक इम्पैक्ट करता है। climate change की वजह से जो ग्लेशियर मेल्टिंग की बात करते हैं, उसका इम्पैक्ट india पे है ही, nepal पे है ही, भूटान पे है ही, क्योंकि ग्लेशियर मेल्टिंग हो रही है, पानी की मात्रा बढ़ रही है, फ्लडिंग आपको nepal में मिलेगी, फ्लडिंग आपको india में मिलेगी। सो कॉमन प्रॉब्लम्स है। इनफैक्ट इस पर्टिकुलर रीजन में बहुत ज़्यादा climate change का एडवर्स इम्पैक्ट है। और सैडली प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि इसी रीजन में हम लोग कह सकते हैं कि हमारी पर कैपिटा एमिशन सबसे कम है, यानी कि एक व्यक्ति की जो कार्बन फुटप्रिंट है वो लीस्ट है in the South Asian region. और क्योंकि climate change का इतना ज़्यादा इम्पैक्ट होता है, सबसे ज़्यादा नुकसान भी हमारी जगह पे ही होता है इन साउथ एशियन रीजन। अगर आप पॉपुलेशन की बात कीजिएगा, देखिए india 130 crore, Pakistan a little more than 20 crore, Bangladesh a little less than 20 crore, तो ये केवल तीन देश मिलाकर हम लोग 170 करोड़ पे पहुंच जाते हैं। क्योंकि climate change से यहाँ पे और भी एडवर्स इवेंट्स हो रहे हैं, तो उससे ये पॉपुलेशन काफ़ी वल्नरेबल होगी, सबसे ज़्यादा नुकसान होगा यहाँ पे, लाइफ का नुकसान होगा, इकोनॉमिक लॉस होगा यहाँ पे, then huge population is threatened. So it makes sense that we unite and we create a South Asian bargaining bloc. हम लोग climate change समिट पे क्या डिमांड करते हैं? We demand CBDR principle. CBDR क्या है? कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, यानी कि जो डेवलप्ड कंट्रीज है जिन्होंने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान इतनी सारी एमिशन की थी जिसकी वजह से वो खुद डेवलप हुए, उनके यहाँ पे काफ़ी पैसा बना, लेकिन उस एमिशन का भुगतान किसे करना पड़ रहा है? हमें करना पड़ रहा है। साउथ एशियन रीजन में सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है, तो हम लोग इसीलिए बार्गेन कर सकते हैं कि हमें ज़्यादा फाइनेंसेस चाहिए अडेप्टेशन के लिए, मिटिगेशन के लिए, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की भी ज़रूरत है, so that we develop clean energy. So does it make sense कि south Asia यूनाइट हो और एक बार्गेनिंग ब्लॉक बने? और अगर ये बार्गेनिंग ब्लॉक बनेगा तो इसका नेचुरल लीडर कौन बने? Natural leader is obviously India, क्योंकि जिस तरह की लीडरशिप india ने दिखाई है climate जस्टिस के चलते, india की कंटिन्यूस नेगोशिएशंस रही है कि हमें फंडिंग चाहिए climate मिटिगेशन के लिए, climate अडेप्टेशन के लिए, क्लीन एनर्जी ट्रांसफर चाहिए, क्लीन टेक्नोलॉजी ट्रांसफर चाहिए। तो अगर India South Asia as a whole की बात करेगा तो india की भी जो बार्गेनिंग पावर होगी, india का भी जो औहदा होगा वो मल्टीपल टाइम्स बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
सवाल यह है कि अगर india बैक स्टेप लेगा, india अगर रिलेक्टेंस दिखाएगा लीडरशिप की south Asia में, तो india के बदले कोई और फुल फिल करेगा उस वैक्यूम को। पहले चाइना ने किया हुआ है, अगर हम चाइना को छोड़ भी दें, राइट, क्योंकि india ने कंटिन्यूसली ये बताया है कि चाइना एक प्रॉब्लमेटिक कंट्री है। आज चाइना आपको बहुत पैसा दे रहा है, लेकिन वो आपको एक डेट ट्रैप में फंसा रहा है। कहीं ना कहीं हमारे नेबर्स को वो भी पता चल ही रहा है, sri lanka को पता चल चुका है, pakistan को पता चल जाएगा आगे चल के, बाकी कंट्रीज को भी पता चलेगा कि चाइना डेट ट्रैप डिप्लोमेसी का एक बहुत बड़ा टूल है, राइट। अब नेबर्स, india अगर यहाँ पे नहीं स्पीकअप करेगा, india पे लीडरशिप नहीं दिखाएगा, तो नेबर्स कहाँ जाएंगे? नेबर्स दूसरे पार्टनर्स को ढूंढेंगे। अगर चाइना नहीं तो कोई और, यूनाइटेड स्टेट्स, हम लोग बात कर सकते हैं, डेनमार्क ने हाल ही में मदद की थी साउथ एशियन कंट्रीज की with respect to vaccine, US ने मदद की है विद रिस्पेक्ट टू वैक्सीन, तो दूसरी कंट्रीज यहाँ पे आएंगी। इसका मतलब क्या है कि लीडरशिप वैक्यूम जरूर है, हम खुद यहाँ पे एक नेचुरल लीडर बन सकते हैं, लेकिन हमारी जगह पे कोई और आकर यहाँ पे काम कर रहा है। तो it does make sense that New Delhi जो पूरे विश्व को पाथ दिखा रहा है, अभी हम लोगों ने नेट जीरो प्लेज किया, पंचामृत प्रिंसिपल्स की बात की, हम लोग इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात करते हैं, हम लोग आइरिस की बात कर चुके हैं, हम लोग one sun one world one grid की बातें कर चुके हैं। Then why can't we unite South Asia over climate? India should take a lead over this, और पॉसिबली इस नेचुरल लीडरशिप में south Asia को और भी इंटीग्रेट कर। Yes of course political issues जरूर होंगे considering, uh, Pakistan, considering Afghanistan, but still India को अपनी लीडरशिप स्किल को दिखाना चाहिए। At least on the climate domain we can bring South Asia together. Let us hope that this happens. Do let me know your thoughts about this. Should India unite South Asia over this issue of climate change? Thank you for watching this video. Jai Hind.